ये डायग्राम याद हो जाना चाहिए, एग्जाम में डायग्राम भी बनाने पड़ते हैं। मैं आपको एक छोटी सी चीज समझा दूं, क्योंकि हम चाहते हैं डे वन से ही आप एग्जामिनेशन में क्या लिखने जा रहे हैं उस तरीके से ढल जाए। एग्जाम में हमारे पास देखो क्वेश्चंस किस किस तरीके से आएंगे। एग्जाम का जो हमारा पेपर होगा उसमें पहला पोर्शन जो होगा ए पोर्शन, उसमें जो ए पोर्शन होगा वो तो एमसीक्यू का होगा, मल्टीपल क्वेश्चन आंसर, तो उसमें दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि उसकी खूब प्रैक्टिस हम कर रहे हैं और हम आपको करवा देंगे। भानुमति कह रहे हैं एक बार फिर से दिखा दो, अभी दिखा देते बेटा, पहले ये बात कर लूं फिर मैं आपको बता देता हूं। दूसरा है डिस्क्रिप्टिव। डिस्क्रिप्टिव में भी एक होंगे केस वाले, केस सिनारियो, और एक होंगे नॉर्मल डिस्क्रिप्टिव। ये सवाल बेटा पांच पांच मार्क्स के आएंगे, तो इनका जवाब देते हुए आपको क्या करना पड़ेगा, कीवर्ड लिखने पड़ेंगे, हाउ टू राइट। आपको कीवर्ड लिखने पड़ेंगे जो मैं बता रहा हूं, जैसे की ग्रुप है, है ना, जैसे गेम प्लान है, जैसे ब्लूप्रिंट है, ये कीवर्ड है। दूसरा, कॉन्सेप्ट को आपको समझाना है, कॉन्सेप्ट वाइज जो है वो राइटिंग होनी चाहिए आपकी। फिर तीसरा, डायग्राम आपको समझ में आना चाहिए, डायग्राम आपको बनाना है वहां पे। चौथा, आपको एग्जाम्पल देना है, जैसे मैंने दिया रतन टाटा का सिंगूर का दिया आपको, रिलायंस का दिया, ऐसे आप अपने समझ से भी कोई एक एग्जाम्पल लिख सकते हो। जब तक आप इस तरीके से नहीं लिखोगे आपको पांच में से चार नंबर नहीं मिलेंगे। आपको अगर पांच में से चार नंबर चाहिए, पांच तो बहुत बिरले ही देते हैं हम लोग, चार नंबर लाने के लिए आपको इतना कुछ करना पड़ेगा। जनरली अगर आप ऐसे नहीं लिखते हैं तो आपके नंबर कितने आते हैं, एक या दो बस, आउट ऑफ फाइव, और फिर बच्चा फेल हो जाता है। उसको समझ में नहीं आता है मेरी दिक्कत क्या है, क्योंकि वो कीवर्ड नहीं लिख के आ रहा है। कीवर्ड लिखो, उसके नीचे अंडरलाइन और कर लो ताकि टीचर का ध्यान सीधा वहां जाए। कॉन्सेप्ट के अनुसार जो आपको समझाया जा रहा है वैसे राइटिंग करो, लिखो जवाब। फिर आप डायग्राम जरूर बनाओ, डायग्राम में टाइम नहीं वेस्ट करना है, एक या दो मिनट में रफ स्केच बना देना है।